अपना विजार है आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बोड परिच्छा में कॉपी आप कैसे लिखेंगे और ये है बिल्कुल नया तरीका और ट्रिक से अगर आप इस तरीके से लिखेंगे तो आपको बोड एक्जाम में 100% गारांटी की पूरे नंबर मिलेंगे अ अगर ये सबसे सही तरीका है इसी तरीके से बोड एक्जाम में कॉपी लिखा जाता है तो ये रहे बोड एक्जाम के पेपर कापी हम आपको पेपर में भी बताएंगे कि इसमें किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं कितने नंबर के आते हैं और उसके आंसर किस तरीके से बो पूरिभा रहें रहें उन सभी का सालूसन आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं यहां पर किसी क्वेशन का अंसर अगर आपको न आ रहा हो नहीं आता हो तो आप उसका आंसर किस तरीके से लिखेंगे इन सभी टापिक पे अगर और ये काम कभी लिखने चाहिए जिससे कि आपको एक भी नंबर नहीं मिलेंगे इन सभी टापिक पे पहला पेज की सुरुआत किस तरीके से करें इन सभी टापिक को आपको यहाँ पे सभी के सॉलूसन मिलेंगे इस तरीके से अगर लिखेंगे टापर इसी तरह किसे लिखते हैं और यहाँ पे हम आपको पताने वाले ह ठीक है देख लिएजे वरना बहुत पस्ता होगे आप लोग इस तरीके से क्योंकि A.S.A. टापर हम एक टापर स्टुडेंट है इसलिए आपको टापर किस तरीके से लिखते हैं बोर्ड एक्जाम में अपनी कॉपी इस वीडियो में हम आपको पूरे डेटल्स में बताने वा है कि यहां पर इसकेल से और यहां पर यहां पर यहां ब्लेक इसकेच सिर्फ इन पेनों का आपको उप्योग करना यानि आपको सिर्फ काले और नीला आपको काला निला यानि की आपको रंगीन पेनों का यूज नहीं करना है जैसा कि यहाँ पेनों का उपयोग कभी न करिया आप लाल हरा या किसी भी रंगीन पेन का आप यूज मत करिये सिर्फ काला और नीले तो यहाँ पे प्लेस देकर जगत छोड़कर आपको यहाँ पे लाइनिंग कर देना है इस तरीके से जिस तरीके से हम कर रहे हैं तो यहाँ पे आप इस तरीके से लाइनिंग कर दिये यहाँ पे इस तरीके से हमने क्या कर दिया कुछा आपको क्या करना है जैसे यहाँ पियुक्त है उसमें खंड को और खंड को होता है दिक तो आप खंड को का आंशर लिख रहे हो तो पहले आप उपर क्या है डाल दिजिए आप खंड कर डाल दीजे जिससे की टीचर को क्या होगा कि यह जो भी क्वेश्चन है उसको कापी चेक करने में उनको क्या होगा आसानी होगा और वो समझ जाएंगे कि यह खंड कर का आंसर है ठीक है खंड कर के सभी क्वेश्चनों का आंसर है तो यहाँ सबसे पहले आपको प्रक्राइब कर डाल देना है तीन घंटे 15 मिनट और हिंदी पुडांग सवका होता है सभी प्रस्ण आपको करना अनिवार होता है खंड को में आपको पहला जो होता वह आपसन होता है ठीक है गद से और पद से आपसन आपके बोर्ड एक्जाम में आते हैं और दस नंबर के आते हैं तो आपको पहले यानि आपसन का ऐसर कैसे लिखना ऐब पहले यह जानेंगे और फिर उसके बाद देखेंगे लांक्विशनों का अंसर तो यहां पे कला और संस्कृतिक के लिखक है पहला ये इस तर्यकियों गान. तो आपको इसका अंसर किस तरीके से लिखना है ट्रिक से तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पर आपको लाइनिंग करनी है ठीक है तो यहाँ पर आपको इस तरीके से दो लाइनिंग करनी है तो यहाँ पर आपको लाइनिंग करनी है और फिर उसके बाद देखे इस तरीके से आप किसी भी प्रस्नों का उतर लिखेंगे यहाँ पर देखें आपको प्रस्नोंतर नंबर वन का आंसर लिखना है तो यहाँ पर प्रशन उत्तर नंबर 1 आपको डाल देना है फिर आपको नीची यहाँ पर क्या डलना है इस तरीके से आपको उत्तर डलना है और यहाँ पर कर देना है अंडर लाइन तो यहाँ पर आपको उत्तर डलने के बाद आपको अब देखे किस तरीके से किसी भी question का answer आप लिखेंगे तो यहाँ पर देखे पहला आपको option वाला हमको बताना है तो यहाँ पर देखे कला और संस्कृति के लिखक यह नहीं पहले का को का आपको यह question रहा और इनके चार option दिये रहते हैं जिसमें से आपको कोई एक option चूज करके राइट जोता उसको राइट करना होता अपने copy पे तो यहाँ पर देखे कला और संस्कृति के जो लिखक है वो वासूदेव सरण अग्रवाल है तो इसका answer हम किस तरीके से लिखेंगे तो यहाँ पर देखे आपको डालना है कर इस तरीके से आप डाल कर इसका जो भी answer हो जैसे पहला answer है वासूदेव सरण अग्रवाल तो आप इसको राइट कर दीजे इस तरीके ठीक है इस तरीके से आप वासु देव सरण अगरवाल इस तरीके से आप लोग राइट कर दिजिए यहाँ पे वासु देव सरण अगरवाल इसका पहला अपसन क्या है राइट है और आपको यहाँ पे ध्यान देने वाली यह बयात है कि आप लोग दो आक्कियों यानि दो देखने में काफी सुंदर लगेगा आपको लांग कोशन आसर में इसको और भी अच्छे से हम बताएंगे ठीक है तो यहाँ पर इस तरीके से आप आप लोग आंसर लिखिए फिर उसके बार नेश्ट जैसे आपको लिखना कोई आपसन नेश्ट भासा और अधुनिक्ता के लेखक है यह रहा जो है वो रचना है इसके लेखक पूछ रखा है चार आपसन दिए इसमें से कौन सा आपसन राइट है तो जैसे यहाँ पर आपसन क्लियर लगेगा देखने में तो आपको यहाँ पर छोड़ कर लिखना है यहाँ पर आपको आंसर लिख देना है जो भी आंसर है यहाँ पर प्रोफेसर जी सुन्दर रेडी तो यहाँ पर प्रोफेसर जी सुन्दर एडी जो है वो राइट आंसर है आप इस तरीके से लिख सकते हैं अगर आपके पास बिल्कुल साथ टाइम है तो आप यहाँ पर जैसे आपसा नमबर ख में भासा और अधुनिक्ता के लेखा कौन है तो आपसा नमबर फोर राइट है यहाँ पर फोर राइट है तो आप इस तरीके से यहाँ पर फोर लिख सकते हैं ठीक है सिर्फ फोर ही लिख सकते हैं इसको आप नहीं लिखोगे फिर भी आपको जो एक्जामनर आपके कॉपी चेक करें वो पहचाल लेंगे प्रफेसर जी सुन्दर रेडी आंसर है तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हो ठीक है और आप लोग यहां पर इसके जो आंसर है उसको भी राइट कर सकते हैं फिर उसके बाद देखेंगे हम लांक को कैसे लिखेंगे उसके बाद देखें नेश्ट जो है वो दिये गए गद पहला कीजी नहीं आता है तो दूसरा कीजी तो यहां पर आप रहके जैसे के क्वेस्चन इस तरीके से दिये हैं इसको पढ़कर आपको इसी पैसे में से इसका आंसर लिखना होता है और इसमें से उसी तरफियास का नहीं सबसे इंपूर्टन्ट है जिसको देखकर टीचर नंबर देते वह पाचवा क्वेशन ठीक है पाचवा क्वेशन क्या है कि उप्योग गद्यांस का पाठ सिर्षक और लेखक का नाम लिखे तो इसको किस तरीके से लिखेंगे कि आपको पूरे नंबर मिलेंगे यापको यह कुछ इधर उधर मिश्टेक भी है ना फिर भी सिर् इसको अगर पहचांने की ट्रिक देखना चाते हैं कि पद्यांस गद्यांस को किस तरीके से पहचाने ट्रेक से कि वो किस पार्ट से तो आप लोग उमारे चैनल पर वीडियो अप्लोड है वहां से जा कर देख सकते ठीक है और बात रहा यह सीर्सक का और उसके बाद लेखक का नाम तो लेखक जो इसके हैं इस तरीके का आंसर इसी में से आपको मिलेगा ठीक है इसी में से आपको इन क्वेश्चनों का आंसर मिलेगा यहां पर आप देख सकते हो कि नित नियुतंता किसी भी सर्जा की मौलिक उपलब्दी की प्रमालिकता सुचित करती है ठीक है तो आपको इसका आंसर वही लिख देना है कि नि प्रित्य नितनता किसी भी सर्जक्र की मौलीक उपलवधी की परमाणिकता सुचित करता है कि इस तरीके से आपको आऊसर लगा हा फिर उसके बाद तो यहां पर प्लेलीस्ट में जाकर देख सकते हिंदी के यहां सम高 on पर लिकिए आपके जो टीचर हो लीजह को पूरी के पूरे नंबर देदे तो यहां पिस तरीके तरिके से वहां देकि पहले पहले और फिर उसके बाद आपको नीची अंडरलाइन कर देना है इसके इस तरीके से आप कर देंगे काफी सुन्दर लगता है देखने में फिर उसके बाद यहाँ पर आपको डाल देना है इस तरीके से लिखने से आपके जो कॉपी होते वह जादे सुन्दर और आकरसक दिखाई देते हैं ठीक है तो यहाँ पर आपको जैसे हमने आपको एक ले लिया टॉपिक हासरस आपके बोर्ड एक्जाम में आया हुआ है तो आपको हमने पहले ही बता चुका है क्योंकि हासरस का वीडियो हमारे अपन कर देना हासरस के इस तरीके से आपको अंडर लाइन कर देना है फिर उसके बाद देखिए आपको यहाँ पर इसकी डेफिनेशन कैसे लिखने वीभाव अनभाव तथा संचारी भाव से पूश्टो कर हमारे हिर्दय में हास नामक इस्थाई भाव उत्पन होता है उसे हासर कहते हैं आपको यहाँ पर इस तरीके से लिखना है जिस तरीके से हमने आपको बता रखा है ठीक है तो उससे कहते हैं हासरस और इसका उधारण आपको इस तरीके से हेडिंग डालना है और यहाँ पर लिखना है इसका उधारण आपको हम बिल्कुल सरल तरीके से बता रहे ह हाथी जैसे दें हैं गेंडे जैसे खाल तरबुजे सी खोपड़ी और खरबुजे सी गाद तो यह रहे हासरस के उधारण और यह रहा इसका परिभासा ठीकत इस तरीके से आप लिखेंगे तभी आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे और आप हासरस करोलरस सभी रसों के वीडियो अलंकार सभी के वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे काफी ट्रिक और ट्रिप्स के साथ आप इसी तरीके से जो तेट टाप और वो इसी तरीके से अपने वोड इग्जामे कापी लिखते हैं तभी उनको पूरे के पूरे यानि की 100 नंबर का क्वेश्चन र रखा है जिससे कि यह काफी सुन्दर और कर सके यानि कि आपके राटिंग कुछ अच्छे नहीं है तो फिर भी आप इसको क्या करें एक पेन का जगह छोड़कर लिखेंगे तो आपका राटिंग क्या होगा बहुत ही सुन्दर और किलियर दिखेगा जिससे कि जो टीचर हो कि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर लिखते समय सबसे पहले आपको यह देख लेना कि वो क्वेश्चन कितने नंबर का है और उस पर मुझे कितने टाइम देने हैं तो यह आप देखें दो नंबर का है तो आप इस पर जादे से जादा दो मिनट टाइम दे सकते हो ठीक तो आप लोग उसका दो परद दो ने यहाद से ज्लिएन में असर रखी सट लुए ज lease पिंडर हो गया जैसे हमारे होगे तो हमारे इस तरुके से गलत होगे तो आपको क्या करना है जैसे यहाँ पर कोई भी टापिक है ठीक करें यहाँ पर आपको सिर्फ ऐसे काड़ देना है और ज्यादे कुछिस यह करना है कि आप लोग गलत काफी में मत करिए ठीक है पहले से आप लोग प्रैक्टिस कीजिए तो गलत कैसे करेंगे सो समझ के लिखे आप लोग का गलत कभी नहीं होगा फिर उसके बाद जैसे किसी भी क्वेशन का आंसर आपको नहीं आता है तो आप लोग उसको छोड़िये मत कुछ न कुछ कीवर्ड जैसे होते छोटे-छोटे सब्द जो मिलते हैं ठीक है जिसे यही हो गया हास रस तो आपको इसमें क्या करना है आपको इस थाई बहुत सिर्फ पता है हास तो आप लोग इसका छोटे से किसी भी तरीके से अपने ही विचारों में भाव में इसका उधार सब्द ठीक है इसका परिभासा बना सकते बना कर आप टुटी-फुटी सब्दों में लिख लेंगे तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे अगर आप छोड़ देंगे तो आपको एक भी नंबर नहीं मिलेंगे अगर थोड़ा बहुत लिख लोगे तो उसका आपको क्या होगा नंबर मिल जाएगा तो इस तरीके से आप लोग किसी भी question का answer लिखें और हाँ आपको सिर्फ जैसे कि कापी में क्या करते हैं, answer नहीं पता रहता है, तो कसमें लिखें किसी भी पिरकार कि यहाँ फोली निख लिख लिए गाली या फालतु बातों को आप लिख दें जिससे कि आपको अपने बोड इक्जाम काफी है इस तरीके से आप लोग अगर अपने गापी लिखेंगे तो आपको एक अच्छे मांक्स मिलेंगे और एक टापर बनेंगे अगर आप मांप लिखना चाहते हैं इसी तरीके से लिखें जैसे अंने बताया है तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और हाँ एक हमारे सेकंड चैनल करेक्ट से इच्छा यूटूब चैनल है उसको आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर ले और एक टेक्निकल लबली यूटूब चैनल है उसको भी आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर दे और हाँ वीडियो को प्लोब लाइक और जादे से ज़्यादा वीडियो को सेर किया करिए जिससे कि जादे वीज वीडियो पर आया और आप सभी लोगों को हम अच्छे एच्छे ट्रिक और ट्रिप्स के साथ वीडियो प्रवाइड करा सके अगर आप अभी तक अपना विडियो को नहीं देखे ट्रिक वगरा को नहीं देखे तो प्लीज आप लोग हमारे अपना विडियो में इतना ही आपको वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को बड़ासा लाइक करते चनल को सब्सक्राब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करते जिस्तिके हमारे दारा विजी के इस तारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहलेंगे कमेंट करना ना बुले थेंक्यू अल्यवेरी वेस्ट बादर